आज महाराश्ट्र के हर घर में कलर टीवी और हर गाउं में डिशेंटना है उंगली उठाने वाले उंगली उठाते ही रहेंगे जो तनकीद करते हैं का काम सिर्फ तनकीद करना उनको गालमर कुछ और करना नहीं हाता लोगों का स्टेंडर ऑफ लिविंग इतना उचा हो गया है घर घर में बिजली पानी राशन होगा पूरी शिक्षा मिलेगी महगाई जाएगी इंडस्ट्री के मौमले में महराष्ट नमबर वन है पुशाली आएगी अब सिर्फ थर्टी फाइप पॉइंट एट परसेंट लोग गरीबी की रिखा के नीचे हैं पॉवर्टी के नमबर्स आपको वैसे तो मिल चुके हमने एक इविंट किया था 9.31 परसेंट अपॉवर्टी लाइग हमारा परिवार बहुत गरीब था हम लोग खेती बारी करते थे मेरे वालिद का तालुक एक गरीब किसान के घराने से था तुमें जानना है मेरी पॉपर्टी के बारे में तो जो कोट में केस करो वहां कर बताओंगा कि मेरे पास क्या है हमें कहते हो कि जनाब अपने असासे डिकलेर करो असासे तो अलग फ़द्र करम से हमने कुर्वान किये पाकिस्तान के लिए इस इंटर्वियू को संसनी खेज बनाकर नाम कमाने के लिए बेवन्यादी बातें कर रहे हो तुम जनता को मेरे खिलाव भड़काने की साज़िश है यहां तो यह सब लोग टंगे कैंसरी वाले बैठे हुए है अनेक्स्टर ए, बी, सी, जी करके 18 सेप्शन है मेरे तमाम असासों और वसाइल की सारी दस्तवीजाद पहले ही मुतलका एदारों बशमूल सुप्रीम कोट के पास मौजूद है आग में हाट डालोगे जल जाओगे जो हमें चबाने की कोशिश करेगा, उसके दान तूप जाएंगे, हम लोहे के चने है आज तक एक बाद भी सीम के आफिस में आए हो, वहां की चौकट पार्की है तुम्ने जानते हो कितना कुछ जेलता हूँ मैं, जो सीम की कुरसी पर बैठता है न वोही जानता है मुझे कई लोग पूछते थे जब से बनें, आप इतने परिशान क्यूं है आगर देखो के दिन में कितने लोग मिलने के लिए आते हैं, रोते हैं, सवाल पूछते हैं, धन्यवाद करते हैं, पैर छूते हैं, मालाए पेनाते हैं, गालिया देते हैं आप क्यों नहीं हंसते खेलते मुस्कराते मैंने का कि इतना मुझे जो बोज है जिम्मधारी का जो मैं महसूस कर रहा हूँ कि मुझे हंसना भूल गया हूँ मैं पता नहीं कहां कहां से पुरानी फाइले खोच-खोच कर मुझे समझ नहीं आई कि मेरी और मेरी वालदा की और बहन भायों प्रॉपटीज ये कहां से निकाल के लिया है वेटा तीस साल का तजरुबा है हमारा राजनीती का ताथ भायों ने मेनत मजदूरों की तरह तीस की दहाई से सफर शुरू किया आज मैंने एक आला सती अदालती कमिशन काइन करने का फैसला किया है अगर साबित हो जाए तो मुझे फासी पर लटका दो मैंने तुम्हें रोका है कि कमिशन की तहकीकात के नतीजे में मुझ पर कोई लजाम साबित हुआ तो मैं एक लबे की ताखीर के बगएर घर चला जाओंगा आज मैं सब का पोस्ट माटम करके जाओंगा क्पांगा की सबक्स्टा भी साथ ग्रॉव प्र तो